एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। केंद्रीय विद्यालय संगठन की आप तैयारी कर रहे हो और आपके मन में ये सारे प्रश्न आ रहे हैं। यहाँ से देख लीजिए कि आप एग्ज़ाम देने के लिए एलिजिबल हो या नहीं, AGE CRITERIA क्या रहती है इसकी, क्या-क्या योग्यताएँ होनी चाहिए केंद्रीय विद्यालय संगठन में पीआरटी टीचर बनने के लिए। पूरी SYLLABUS जो कि नए SYLLABUS के दौरान आई है, क्या हुआ है, सारी चीज़ों को हम लोग देखेंगे वन बाय वन। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो में। कोई भी आपका डाउट नहीं रहेगा, पूरी वीडियो देख लीजिएगा तो आपको सारी बातें पता चल जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप लोगों से एक छोटा सा प्रश्न ही पूछ लेता हूं, उसके बाद आप लोग जो है नीचे कमेंट करके इसके आंसर बता देना। भारत के शिक्षा मंत्री कौन है, नीचे कमेंट करके आपको जवाब देना है इसका। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देख लीजिए, केवीएस का मतलब होता है केंद्रीय विद्यालय संगठन, सारे लोगों को पता है, अच्छी बात है। पीआरटी का मतलब होता है प्राइमरी टीचर, यानी कि आप क्लास वन टू फाइव के बच्चों को पढ़ाते हो। इतनी कॉमन बातें हैं, आपको पता ही होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देख लीजिए AGE CRITERIA क्या रहता है। AGE CRITERIA आपको देखिए, आप अगर जनरल का, कास्ट से आते हो, अब देखिए जनरल, यहाँ कास्टिज्म की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, अगर किन्हीं को कास्ट के बारे में भी नहीं पता हो, अगर आप इतने भोले हो तो आपको बता दूँ, जनरल कास्ट में ब्राह्मण, राजपूत, भूमिहार, इसके अलावा जो है सिन्हा आते हैं जो कि कास्ट कहलाते हैं। ये अगर कास्ट से आप हो तो आपकी जो एज है पुरुषों के लिए वो तीस साल है। अगर आप जनरल से महिला हो, आप किसी भी कास्ट से आते हो तो आपकी एज खुद ब खुद जो है चालीस साल की हो जाती है। जनरल वाले भी यहाँ पे शामिल होते हैं। अगर आप ब्राह्मण, राजपूत, भूमिहार या फिर कास्ट जाति से ताल्लुक़ रखते हो, महिला हो आप, चालीस साल तक आप इसे अप्लाई कर पाओगे। सारे डाउट को मैं क्लियर करना चाहता हूँ। ओबीसी कैटेगरी से अगर आप आते हो तो तैंतीस साल तक पुरुष भी और महिला के लिए भी तैंतीस साल एज है। महिला के लिए तो चालीस तैंतालीस हो जाएगा, फोर्टी थ्री हो जाएगा यहाँ पे। एस सी एस टी के लिए फोर्टी फाइव ईयर्स का जो है वो हो जाएगा। यानी कि कुल मिलाकर बात यह है कि सिर्फ ये है पुरुषों के लिए, महिलाओं के लिए जो है अलग से दस दस साल तो एज रिलैक्सेशन मिलेगा ही मिलेगा। और जो नए सी टेट वाले हैं जो कि दिसंबर और जनवरी में टेस्ट देने वाले हैं, उनके लिए एक प्यारा सा मीम है। आपके लिए ये स्कीम नहीं है, आपका टाइम वेस्ट होगा इस वीडियो को देखने के लिए, तो प्लीज़ वापस आप जा सकते हो। लेकिन अगर आप जानकारी लेना चाहते हो तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है, आप पूरी वीडियो देख सकते हो तैयारी कर अगले आने वाले एग्जाम की तैयारी के लिए। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए सबसे बड़ा लोचा यहीं पे आता है एलिजिबिलिटी का। इसे हम लोग बिल्कुल डेडिकेट होके बिल्कुल आसान भाषा में समझने की कोशिश करेंगे। अगर आप ट्वेल्थ पास हो, I repeat, आप बारहवीं पास कर चुके हो, प्लस टू पास कर चुके हो और आपके पास एक डिप्लो-, डिप्लोमा हो, चाहे वो जेबीटी के नाम से हो, डीएलएड के नाम से हो, बीटीसी के नाम से हो, डीएड के नाम से हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। टू इयर्स का अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है ना, तो भैया जी आप भैया और बहन जी दोनों जो भी हो आप, आप एलिजिबल हो जाते हो यहाँ पे प्लस टू के लिए भी, साथ में डीएलएड, बीटीसी, डीएलएड में फिफ्टी फिफ्टी दोनों में अगर आपका फिफ्टी फिफ्टी है आप एलिजिबल हो जाओगे।
अब आते हैं आगे, ग्रेजुएशन की बात करते हैं। ग्रेजुएशन के साथ अगर आपने बीएड करा है, याद रखिए ग्रेजुएशन के साथ बीएड होना ज़रूरी है, 50% आपका स्कोर होना चाहिए, आप एलिजिबल हो जाते हो। अब कमेंट की बाढ़ आएगी, मुझे पता है कमेंट में बहुत सारे सवाल आपसे आप, आपके आने वाले हैं। जो भी सवाल आपका होता है ना, पूरी वीडियो देख लीजिए। अगर मैंने पूरे वीडियो में कहीं भी उस सवाल का जवाब नहीं दिया है तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको पूरी एश्योरिटी देता हूँ, गारंटी देता हूँ, वीडियो बनने के बाद मैं पूरी तरह से इस कमेंट सेक्शन को चेक करता रहूँगा और आपके जवाब को आंसर जरूर कर दूंगा। आगे देख लीजिए, अगर आपका ग्रेजुएशन साइंस से, आर्ट्स से, कॉमर्स से, किसी भी सब्जेक्ट से हुआ है, 50% के साथ अगर आप बीएड करते हो तो पीआरटी में आप एलिजिबल हो जाते हो। याद रखिएगा, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में एक स्टार मार्क किया गया है यहाँ पे बीएड वाले के लिए। सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि भैया you are out, तो आपको आउट होना पड़ेगा। आप मेरिट लिस्ट में भी आ जाते हो, सिलेक्शन लिस्ट में भी आ जाते हो, तो भी आपको कंसीडर नहीं किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया you are out, it means you are out. चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं सीटेट की। अगर आपका सीटेट में जनरल कास्ट वाले सारे लोग याद रख लीजिएगा, मैंने जो पहले पढ़ाया था आप लोगों को, हाँ पढ़ाया ही समझ लो आप, 90 मार्क्स आपका होना चाहिए, चाहे आप महिला हो पुरुष हो, 90 नंबर आपके जनरल कास्ट वाले का होना चाहिए। ओबीसी, एससी, एसटी अगर आपका 82 मार्क्स है, आप एलिजिबल हो। यहाँ पे कहीं कोई शंका आप रखना मत, 82 बेरासी नंबर अगर आपका है, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो पीआरटी के लिए। तो चलिए अब एग्ज़ाम के बारे में बात कर लेते हैं, यानी कि रिटर्न और INTERVIEW साथ में डेमोन्स्ट्रेशन की। देखिए एक एक करके सारी चीज़ों को मैं रख देता हूँ। अगर आपको KVS PRT का डिटेल SYLLABUS चाहिए, जिसमें टॉपिक वाइज हर एक टॉपिक को आराम से 15 मिनट का वीडियो बने, 20 मिनट का वीडियो बने, ऑफिशियल SYLLABUS के अकॉर्डिंग अगर आपको वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट करके आपको सिर्फ और सिर्फ लिख देना है SYLLABUS. क्या लिख देना है? SYLLABUS. आप जो है SYLLABUS लिख दोगे, वीडियो जल्द बनकर आ जाएगी। 100 कमेंट आने चाहिए। मैं इस SYLLABUS पे एक डिटेल में बिल्कुल सारे टॉपिक की बात कर रहा हूँ। ईवीएस की बात हो रही है उसमें, मैथ्स की भी बात हो रही है उसमें, हिंदी, इंग्लिश, पेडागॉजी के सारे टॉपिक आपको उसमें देखने को मिल जाएगा उस वीडियो में। तो नीचे कमेंट करके SYLLABUS आप लिख सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। एग्जाम आपका 180 मार्क्स का होगा और 180 मार्क्स जो है ना, 180 मिनट आपको दिए जाएंगे, यानी कि हर एक क्वेश्चन के लिए आपको एक मिनट का वक्त मिलेगा, जो कि काफ़ी सफिशियंट होता है। पहली बात। दूसरी बात, आपका एग्ज़ाम सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ऑनलाइन होगा। याद रखिएगा, there is no negative marking, कोई भी नेगेटिव मार्किंग की बात नहीं की गई है। तो आपको 180 में 180 ही सॉल्व करके लाना है, एक्चुअली आना है। कोई भी क्वेश्चन नहीं भी आता हो फिर भी आपको कोई भी ऑप्शन चूज करके आ जाना है। याद रखिएगा, इसके साथ इसमें INTERVIEW भी है और इस बार कुछ चेंजेस हुए हैं, बदलाव आए हैं। डेमोस्ट्रेशन के लिए 15 नंबर मिलेगा और INTERVIEW में आपको सिर्फ 15 नंबर मिलेगा, यानी कि आपको पढ़ाकर दिखाना होगा कि आपके अंदर कितनी काबिलियत और क्षमता है और 15 नंबर आपको मिलेंगे किस चीज़ के लिए, आप किस तरह से INTERVIEW फेस करते हो, वो जो सवाल पूछेंगे उसका जवाब देना है। तो ये 30 नंबर आपको यहाँ से मिलेगा, याद रखिए। एक्चुअली ये 30 नंबर मिलेगा और इस 30 नंबर का 30% निकाला जाएगा। तो याद रखिए बहुत ही कम होगा, बट ठीक है, पहले तो ये 15% ही हुआ करता था, यानी कि 70 और 30 का रेशियो बनेगा, यानी कि 70 नंबर जो है इस 80 से 70% निकाला जाएगा और इस 30 से फिर 30% निकाला जाएगा। कोई भी डाउट हो तो नीचे पूछ लेना है, घबराने वाली बात नहीं है। अगर आपको KVS की तैयारी मेरे साथ जुड़कर करनी है तो KVS PRT के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और नोट्स मेरे साथ लेना चाहते हो तो 399 में आपको ये अवेलेबल करा दिया जाएगा, 399 रुपये में। और KVS PRT के, TGT के, PGT के पेपर चाहिए तो 99 में आप ये एक्वायर कर सकते हो। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल कर सकते हो। If you on Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh. By the way, सिर्फ पेपर खरीदने या बेचने की बात या नोट्स आप तक पहुंचाने की बात नहीं हो रही है। अगर आपको किसी भी तरह से कोई डाउट हो, जेन्युइन आपका कंसर्न हो, you can contact me over email और ओवर इंस्टाग्राम। आगे बढ़ते हैं और आपको बताता हूँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है चैनल को। और एक और फाइनली बात, यहाँ तक वीडियो देख लिए ना तो जय हिंद जरूर लिखें। जय हिंद आपको लिखना ही है, जय हिंद जरूर लिखकर वापस जाए। Thank you so much. Video को लाइक, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। धन्यवाद।